हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 12.3 का Question number 6। तो Question number 6 क्या कहता है, Saina pays rupees 15,000 as rent for 3 months. Saina ने जो है इतना रुपया दिया है 3 महीने का किराया। How much does she have to pay for whole year, तो उसे पूरे साल के लिए कितना पे करना पड़ेगा। If the rent per month remains same, और रेट जो है वो सेम है रेंट का। तो यहाँ पे भी हम यूनिटरी मेथड से फाइंड आउट करेंगे। पहले क्या करेंगे, एक महीने का फाइंड आउट कर लेंगे और फिर पूरे साल का फाइंड आउट कर लेंगे। एक ईयर में 12 मंथ से होते हैं, ठीक है, तो 12 मंथ से हम मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पे लैंग्वेज किस तरह से लिखेंगे, जो चीज़ हमें फाइंड आउट करनी होती है, यानी जिस चीज़ की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है, जैसे यहाँ पे हमें फाइंड आउट करनी है मंथ्स की value in terms of rupees, तो यहाँ पे मंथ्स की वैल्यू इधर लिखेंगे और रुपीज़ जो है वो इधर लिखेंगे। तो यहाँ पे लैंग्वेज किस तरह से लिखेंगे, रेंट फॉर 3 मंथ्स। तो 3 मंथ्स की जो है वैल्यू क्या है, 3 मंथ्स का जो किराया है, रेंट है, वो क्या है, 15,000, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे रेंट फॉर 1 मंथ, तो एक महीने का क्या हो जाएगा, रुपीज़ 15,000। इसको हम 3 से डिवाइड कर देंगे। अब यहाँ पे हम 3 का अगर टेबल पढ़े तो 3 5 ज़ा 15, तो यहाँ पे हो जाएगा रुपीज़ 5,000। अब यहाँ पे लिखते हैं rent for 1 year. 1 year का मतलब होता है 12 मंथ्स, तो 12 मंथ्स का क्या आ जाएगा रेंट, यहाँ पे इसको हम 12 से मल्टीप्लाई कर देंगे, 5,000 इंटू 12। अब यहाँ पे ये 3 ज़ीरो तो ऐसे ही हम लिख देंगे, 1 2 3, मल्टीप्लिकेशन में जितने ज़ीरो होते हैं वो सारे आ जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे 12 को अगर हम 5 से मल्टीप्लाई करें तो क्या आएगा, 12 5 जा 60, तो यहाँ पे लिखेंगे हम 60 और यहाँ पे कॉमा लगा देंगे। तो 60,000 रुपी जो है वो उसको पूरे साल का पे करना पड़ेगा रेंट का किराया। यही हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।